हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Urinary Stones यानी Urolithiasis यानी किडनी से लेकर पेशाब के रास्ते में कहीं भी पथरी का होना। अगर आप इस वीडियो को आखिर तक देखेंगे तो ज़रूर आपकी जानकारी में कुछ न कुछ इजाफा होगा। जैसा कि आप सब जानते ही हैं कि आजकल पथरी यानी स्टोन्स बहुत कॉमन है। हमारे परिवार में, रिश्तेदारों में, यार दोस्तों में या जानने वालों में किसी न किसी को पथरी मिली जाती है। Urinary Stones जानलेवा परेशानी नहीं होती है, मगर जिनको स्टोन्स होते हैं वो जानता है कि कितना ये दर्द करते हैं और कितना दुखी करते हैं। किडनी में, यूरेटर में यानी पेशाब की नली में, यूरिनरी ब्लैडर में या यूरिन करने वाले रास्ते में कहीं भी पथरी हो सकती है। जितनी छोटी पथरी होती है उतना ही वो हिलने डुलने पर दर्द करती है। पथरी निकलते वक्त भी बहुत परेशान करती है। Urinary Stones कई प्रकार के होते हैं, जैसे कैल्शियम ऑक्सलेट के होते हैं, कैल्शियम फॉस्फेट के होते हैं, यूरिक एसिड के होते हैं, सिस्टीन के होते हैं और स्ट्रोवाइट स्टोन्स होते हैं जो कि बहुत टाइट होते हैं, जो कि स्टोन जल्दी से आसानी से निकलते भी नहीं है। पथरी बनने का असली कारण जो आज तक किसी को भी पता नहीं चला है, लेकिन पथरी ज़्यादातर नमक या नमकीन चीज़ें ज़्यादा उपयोग करने वाले लोगों में, पेशाब को लंबे समय तक होल्ड करने वाले लोगों में, पानी बहुत कम पीने वाले लोगों में, किडनी की बीमारी वाले लोगों में, लंबी बीमारी की वजह से लंबे समय तक बहुत सारी दवाइयाँ खाने वाले लोगों में और कुछ ऐसे इलाके में रहने वाले लोग जहाँ पे पानी पथरीला होता है उस सब से बनती हैं। ऐसा भी नहीं है कि एक बार पथरी बन जाती है और निकल गई है तो दोबारा पथरी नहीं बनेगी। Urinary Stones जो होते हैं वो बार बार भी बन सकते हैं। छोटे स्टोन्स बिना किसी इलाज के अपने आप भी निकल जाते हैं। 10 mm से छोटी पथरियां ज़्यादातर निकल जाती हैं, मगर 10 mm से बड़ी पथरियों को ऑपरेशन से निकलवाना पड़ता है। जैसा आप सब जानते हो कि मेडिकल फील्ड में हर चीज़ के अपवाद भी होते हैं। कई बार 15 mm तक की पथरी बिना ऑपरेशन के भी निकल सकती है और कई बार 3 से 4 mm की पथरी को भी ऑपरेशन से निकलवाना पड़ता है, जब एक टाइम पीरियड के बाद पथरी निकल नहीं रही हो उस कंडीशन में। पथरी होने के लक्षणों में पेट और पेड़ों में दर्द का होना, कमर में दर्द का होना, पेशाब का बार बार आना, पेशाब में जलन का होना, उल्टी का आना या उल्टी का मन होना, चक्कर आना, पेशाब में रुकावट आना, कई बार पेशाब में ब्लड का आना हो सकते हैं। कई लोगों को पथरी होने पर भी कोई परेशानी नहीं होती, यानी कोई लक्षण नहीं होते हैं उसके। कई लोगों को पथरी में बार बार और बहुत तेज दर्द हो सकता है। पथरी का दर्द बहुत तेज इंटेंसिटी का हो सकता है, जो कि इंजेक्शन और दवाइयों के बावजूद भी कई घंटे लगातार परेशान कर सकता है। अक्सर Urinary Stones का पता अल्ट्रासाउंड से लगाया जाता है। Urinary Stones हैं तो पानी ज़्यादा पीना चाहिए। ज़्यादा पानी पीने से यूरिन बार बार आएगा और स्टोन्स के निकलने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा होगी। नमक और नमकीन चीज़ें कम से कम खाने में उपयोग करनी चाहिए। यूरिन को होल्ड नहीं करना चाहिए। अपने डॉक्टर से मिलकर तेज़ दर्द की मेडिसिन लें और जब तक स्टोन है हमेशा अपने पास रखें, जिससे तेज़ दर्द होने पर उसको लिया जा सके। मगर मेडिसिन लेने के बाद भी तेज़ दर्द कम नहीं हो रहा है तो कभी कभी तेज़ दर्द का इंजेक्शन भी लगवा सकते हैं, मगर हल्के दर्द में और ज़रूरी नहीं है तो इंजेक्शन से बचना चाहिए। कुछ मेडिसिन एलोपैथिक, कुछ आयुर्वेदिक, कुछ होम्योपैथिक दी जाती हैं, जैसे नीरी वगैरह है, सिस्टोन है, नो स्टोन है, एल्कलाइजर्स वगैरह हैं, मगर असलियत में वो सब दवाइयाँ उसी फंडे पर आधारित होती हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा पेशाब का आना यानी डायूरेसिस। बहुत से लोग कोल्ड ड्रिंक्स ज़्यादा पीने और कुछ लोग अल्कोहल ज़्यादा उपयोग करने की सलाह भी देते हैं, लेकिन जो काम पानी ज़्यादा पीने से हो सकता है उसके लिए अननेसेसरीली शरीर को नुकसान करने वाली चीज़ें उपयोग करना ठीक नहीं होता है। ज़्यादातर पथरी 10 mm से कम साइज़ की ही होती हैं, जो कि कुछ दिन वेट करने से निकल जाती हैं, मगर निकलते वक्त बहुत परेशान करके निकलती हैं। अगर स्टोन्स लंबे समय तक नहीं निकलता है तो चाहे वो किसी भी साइज़ का हो, बड़े साइज़ का हो या छोटे साइज़ का, तो उस स्टोन को या फिर कोई स्टोन है जो 10 mm से बड़ा साइज़ का है तो उसका ऑपरेशन कराना होता है। ऑपरेशन के भी कई तरीके होते हैं, जैसे दूरबीन से स्टोन को तोड़ने वाला ऑपरेशन होता है, दूरबीन से स्टोन निकालने वाला ऑपरेशन होता है, क्लासिकल ऑपरेशन जो कट लगा के सर्जरी होती है वो ओपन सर्जरी, उसमें भी ये पेट में चीर लगाकर या छेद करके स्टोन को निकाला जाता है। कुछ लोगों को ऑपरेशन के बाद दोबारा पथरी हो जाती है, इसलिए ऐसे लोगों को सावधानी और परहेजों पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। बार बार ऑपरेशन करवाना भी शरीर के लिए अच्छा नहीं होता है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने परिवार वालों, रिलेटिव्स, फ्रेंड्स को शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल का आइकन को प्रेस करें। आज के लिए बस इतना ही। जल्द आपसे मिलते हैं एक नए वीडियो नए टॉपिक के साथ। तब तक स्वस्थ रहें, अपना ख्याल रखें। Thanks for watching this video.